ऑफलाइन वालों को कुछ समस्या हो रही होगी, हमारे पास अभी छोटी टीम है इसलिए ऐसा हो रहा है, लेकिन कठिनाइयां भी कठिनाइयां ही हमें एक बेहतर इंसान बनाती हैं। अगर हम कठिनाइयों से नहीं लड़ेंगे तो एक इंसान नहीं बन सकते। एक व्यक्ति जिसे मैं जानता हूं और लगभग भारत में रहने वाला किसी भी धर्म का व्यक्ति वो जानता है कि वो अगर कठिनाइयों में ना होता तो आज उसे हम भगवान ना कह रहे होते। उनका नाम है दशरथ पुत्र श्री राम। सोचो, श्री राम अगली सुबह राजा बनने वाले थे। क्या बनने वाले थे? राजा। लेकिन वो व्यक्ति जो राजा बनने वाला है उसको रात में पता चलता है कि मुझे वन जाना है और मेरे पिता धर्म संकट में है, मुझसे कह नहीं पा रहे, इसलिए मैं चाहता हूं कि मैं वन चला जाऊं। वो जाता है और जब वो वन में जाता है, कठिनाइयों को जलता है, उसी के बाद श्री राम को क्या कहा जाता है? भगवान बोला जाता है, भगवान माना जाता है। आज अगर भारत में पूजा हो रही है श्री राम की, वो उस चौदह वर्ष के वनवास की वजह से, क्योंकि व्यक्ति निखार तभी आता है, व्यक्ति के असली व्यक्तित्व का पता तभी चलता है जब व्यक्ति कठिनाइयों का सामना करता है। तो अभी हमारी कोचिंग कुछ समस्याओं का सामना कर रही है, लेकिन आप हमें डिजिटली और फिजिकली दोनों तरह से सपोर्ट करेंगे और आपके सपोर्ट का केवल इतना मतलब है कि आप बेहतर पढ़ें। समझ में आ गया? आपसे कुछ नहीं मांग रहा मैं, केवल इतना मांग रहा हूं बेहतर पढ़ें, अच्छा पढ़ें और अपना सिलेक्शन लेके दिखाएं। किसी भी क्लास को शुरू करने से पहले क्या जरूरत होती है कि हमें प्रार्थना करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए? अभी ताजी लड्डू जैसे, और प्रार्थना करके क्या आएगा? आप में संस्कार आएगा और आप अच्छे लड्डू बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे? क्या बन जाएंगे आप लोग? अच्छे लड्डू। तो शुरुआत करें लड्डू। और अनुसूची एक, अनुसूची एक में संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र, अनुसूची दो में वेतन एवं भत्ते दिए गए हैं। वेतन किस किस को दिया जाएगा? इसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति अर्थात राज्यसभा के सभापति को, लोकसभा के अध्यक्ष उपाध्यक्ष को, राज्यसभा के सभापति उपसभापति को, विधानसभा के अध्यक्ष उपाध्यक्ष को, विधान परिषद के सभापति उपसभापति को, उच्च उच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को, राज्यपाल को, इसके अलावा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। अनुसूची तीन, अनुसूची तीन में शपथ और प्रतिज्ञान दिए गए हैं, जिसके तहत केंद्र के मंत्री, संसद के सदस्य, संसद के प्रत्याशी, विधानसभा के सदस्य, विधानसभा के प्रत्याशी, राज्य के मंत्री, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, उच्च एवं उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश इसमें शपथ लेंगे। इसके अलावा अनुच्छेद 60 के तहत राष्ट्रपति की शपथ दी गई है, अनुच्छेद उनहत्तर के तहत राज्यपाल की शपथ दी गई है और अनुच्छेद अनुच्छेद उनहत्तर के तहत उपराष्ट्रपति की शपथ दी गई है, अनुच्छेद एक सौ उनसठ के तहत राज्यपाल की शपथ दी गई है। अनुसूची चार, अनुसूची चार में राज्यसभा में सीटों का आवंटन दिया गया है, जिसके तहत बताया गया है किस राज्य की कितनी सीटें राज्यसभा में होंगी। अनुसूची पाँच, अनुसूचित एवं जनजातीय क्षेत्रों से संबंधित अनुसूची है। अनुसूची छह में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं। इसमें अगर इसके नामों को याद करना है तो हमने एक ट्रिक बताई थी, अरे मेघा त्रिवेदी मजे में हो। अनुसूची सात, अनुसूची सात को हम याद कर सकते हैं सात फेरों के आधार पर। जब सात फेरे होते हैं तो हाथ में क्या आती है, लिस्ट आती है। तो अनुसूची सात में लिस्ट या सूची दी गई है। यह लिस्ट तीन प्रकार की होती है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। अनुसूची आठ में राजभाषा दी गई है। अनुसूची आठ में राजभाषा दी गई है। मूल संविधान में चौदह राजभाषाएं थीं, लेकिन वर्तमान में बाईस राज्य राजभाषाएं हैं, अर्थात इन्हें विभिन्न संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी को जोड़ा गया। इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे उन्नीस सौ बानवे के तहत तीन भाषाएं जोड़ी गईं, जिसकी ट्रिक हमने कराई थी नमक, अर्थात नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। अनुसूची बानवेवां संविधान संशोधन, इसके तहत चार भाषाओं को जोड़ा गया। इन भाषाओं के नाम हैं बोडो, बोडो, डोंगरी, मैथिली और संताली। इसकी हमने ट्रिक कराई थी, बोडो में संत, क्या था, बोडो में संत। अब अनुसूची नौ, मैंने बताया था कि पहले संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा अनुसूची नौ को जोड़ा गया। इसके तहत एक नया अनुच्छेद संविधान में शामिल किया गया इकतीस खा। अनुसूची नौ में प्रावधान किया गया कि यदि किसी कानून, विनियम या नियम को अनुसूची नौ में शामिल कर दिया जाता है तो न्यायालय द्वारा उसका न्यायिक पुनर्वलोकन अर्थात जुडिशल रिव्यू नहीं किया सकता। इस आधार पर कि जमींदारी उन्मूलन नियमों को इससे कानूनी निर्वचन से बचाया जा सके, लेकिन 24 अप्रैल 1975 के बाद जितने भी कानून, विनियम या नियम नौवीं अनुसूची में डाले जाते हैं उनका न्यायालय न्यायिक पुनर्वलोकन कर सकता है। यह यह फैसला बामन राव मामला उन्नीस सौ इक्यासी के तहत आया था। दसवीं अनुसूची मैंने बताया था, दसवीं अनुसूची दस बहाने करके ले गया दल, ले गया दिल, फिर किया उसने दल बदल। क्या किया? दल बदल। तो दसवीं दसवीं अनुसूची में दल बदल दल बदल कानून को डाला गया है। इस अनुसूची को बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी द्वारा जोड़ा गया था, जिसमें आ, कहा गया था कि एक तिहाई सदस्य यदि किसी पार्टी में शामिल हो जाते हैं तो उसे आ, तो उसे दल बदल दल बदल नहीं माना जाएगा। बाद में इक्यानवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह शर्त दो तिहाई पर लागू कर दी गई, अर्थात यदि किसी पार्टी के दो तिहाई सदस्य किसी दूसरे दल में शामिल हो जाते हैं तो उनकी संसद की सदस्यता निहित नहीं होगी, अर्थात खत्म नहीं होगी। ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ा गया, जो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ। इसमें पंचायतों संबंधित प्रावधान किए गए। 24 अप्रैल को लागू होने के कारण 24 अप्रैल को पंचायती दिवस मनाया जाता है, पंचायती दिवस मनाया जाता है। अब ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय दिए गए हैं। मैं इनकी मैंने इनकी ट्रिक बताई थी कि दो और नौ कितने होते हैं? ग्यारह। तो ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय हैं। अब है बारहवीं अनुसूची को चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ा गया। इसके तहत नगर पालिकाओं संबंधित प्रावधान किए गए। इसमें कुल कुल अठारह विषय हैं। कितने विषय शामिल हैं? अठारह विषय शामिल हैं। प्रस्तावना एक बार देख लेते हैं, पूरी प्रस्तावना में क्या लिखा है। हम भारत के लोग, क्या है? हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, क्या बनाने के लिए? समस्त नागरिकों को, समस्त नागरिकों को किसकी? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता तथा उन सभी में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता एवं अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपनी इस संविधान सभा में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। ये है आपकी प्रस्तावना। इस प्रस्तावना को आपको ए टू जेड याद करना है। कैसे करना है? ए टू जेड। उद्देश्य में हमने क्या देख लिया था? न्याय को देख लिया था। क्या देख लिया था? न्याय। न्याय तीन प्रकार का था, सामाजिक, आर्थिक और उसके बाद राजनीतिक। तीनों न्याय जो अलग-अलग तरीके से दिए गए हैं, इसके कल मैंने कारण बताए थे। पहले सामाजिक न्याय क्यों देना चाहिए, फिर आर्थिक न्याय क्यों देना चाहिए, फिर राजनीतिक न्याय क्यों देना चाहिए। जो उच्च कुल उच्च जाति में जन्मे हैं उनको सामाजिक न्याय की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो निम्न कुल या निम्न जाति में जन्मे हैं उनसे पूछो सामाजिक न्याय की कितनी वैल्यू होती है, वो जन्म से अपमान महसूस करते हैं। इसलिए सबसे पहले सामाजिक न्याय की आवश्यकता है। उसके बाद मैंने बताया स्वतंत्रता। स्वतंत्रता ये तीन प्रकार के न्याय थे और पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं। कितने प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं? पांच प्रकार की। जैसे कोई लड्डू है, कौन है? कोई लड्डू। किसी लड्डू ने दूसरे लड्डू को देखा, क्या देखा? दूसरे लड्डू को देखा, तो इसके मन में क्या आया? विचार आया। क्या आया? विचार आया। क्या आया उसके मन में? जब विचार आया, अब उसने इस विचार को क्या किया? अभिव्यक्त किया, अर्थात उसे प्रपोज कर दिया। क्या कर दिया उसे? अभिव्यक्ति को क्या कहते हैं? प्रपोज। उसने क्या कर दिया? उसे प्रपोज कर दिया। समझ में आ गया? जब उसने उसे प्रपोज किया तो उसके बाद क्या होगा? अब इसने इस प्रपोज के लिए इस लड्डुआइन ने क्या जगाया? इसमें विश्वास जगाया। क्या जगाया? जो चल विश्वास जगाया। इतने में इस लड्डू के और इस दूसरे लड्डू के, फिर मेल लड्डू और फीमेल लड्डू, इसे कह सकते हैं लड्डुआइन। तो इस लड्डू के क्या हुआ? माता पिता को किसको पता चल गया? बड़े लड्डुओं को पता चल गया। समझ में आ गया? अब इन बड़े लड्डुओं ने क्या देखा इन दोनों का? इसका देखा धर्म। धर्म मिला समान, क्योंकि ये क्या है? भारत। और भारत है तो हमें धर्म देखना ही पड़ेगा। धर्म देखा, धर्म मिल गया भैया, राजी हो गए धर्म के आधार पर, चाहे समानता चाहे असमानता, उनने क्या कर लेंगे। तो इन दोनों लड्डुओं का क्या कर दिया? परिणय सूत्रों बंध गए। ये किसमें बंध गए? परिणय सूत्र में। फिर इन दोनों ने उपासना की, क्या की? उपासना। उपासना का फल क्या हुआ? बहुत सारे लड्डू बने। क्या बने? बहुत सारे लड्डू बने।
लेकिन ये बहुत सारे लड्डू नहीं, अब दो ही लड्डू चाहिए केवल। तो आप एक बार समझिए कि हम अब हम क्या करेंगे कि अगर हमें स्वतंत्रता चाहिए तो हमें पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं मिली। कौन कौन सी? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। कौन सी मिली? उपासना की। किसकी मिली? उपासना की स्वतंत्रता। हमें क्या मिला? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता मिली। जो मैंने ये कहानी आपको बताई, जिसे आप बड़े चाव से सुन रहे थे, इस कहानी से आप याद रख पाएंगे। हमेशा जब भी पढ़ें तो इसी कहानी को पढ़ें। किसको पढ़ें? इसी कहानी को पढ़ें। अब विचार क्या होता है? देखो ये स्वतंत्रता कितने प्रकार की हो गई? पांच प्रकार की। कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की। अब ये जो स्वतंत्रता का विचार है, ये हमने कहां से लिया है? वास्तव फ्रांस की क्रांति से। किससे लिया है? साथ साथ हमने अमेरिकी संविधान से, अमेरिकी संविधान से वैचारिक प्रभाव, कैसा प्रभाव? वैचारिक प्रभाव भी लिया है। कैसा प्रभाव लिया है? हमने दोनों के फ्रांस की क्रांति का अध्ययन भी किया, हमारे संविधान निर्माताओं ने, और अमेरिका की अमेरिका के संवैधानिक विचारों का भी अध्ययन किया। अमेरिका में जो स्वतंत्रताएं हैं उन पर कोई निर्बंधन नहीं है। क्या नहीं है? निर्बंधन। निर्बंध समझते हो? रोक। अगर आप कुछ भी बोल सकते हैं वहां पर, समझ में आ गया। लेकिन जब हमारे यहां देखा गया तो हमने क्या लगाया इस पर? युक्ति युक्त निर्बंध। क्या लगाया? युक्ति युक्त निर्बंध। अब आप इसको नहीं समझ पा रहे निर्बंध क्या होता है, मतलब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए। जैसे अनुच्छेद 29 है, क्या है? 19, सॉरी, अनुच्छेद 19, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। क्या बोला गया इसमें? वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप ऐसा भाषण दें, ऐसा भाषण दें जिससे दंगे हो जाएं। अगर आपने ऐसा कोई भाषण दिया, दंगे हो गए, धार्मिक भावनाएं आहत हो गई, या आपने देश, देश के विरोध में कहा, देश के विरोध में बोला, आप पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं कह सकते। यहां पर क्या नहीं कह सकते? पाकिस्तान जिंदाबाद। बोलने की स्वतंत्रता है, लेकिन अंट संट बंट बोलने की स्वतंत्रता नहीं है। उतनी ही स्वतंत्रता है जितनी सभी लोगों को है। मुझे ध्यान रखना पड़ेगा, मेरी वाक की स्वतंत्रता के कारण किसी और की वाक स्वतंत्रता, वाक माने बोलना, क्या होता है? बोलने की स्वतंत्रता का हनन ना हो। मैं अगर आपको गाली दे रहा हूं तो आपकी स्वतंत्रता का हनन हो रहा है, तो मैं कितनी बोल सकता हूं कि जितना आप समाज के नियमों के अनुसार है। तो इसका मतलब क्या है? इस पर युक्तियुक्त निर्बंधन क्या लगाए गए हैं? युक्तियुक्त निर्बंधन किसके आधार पर लगाए गए हैं?
धार्मिक भावनाएं आहत ना हो, राष्ट्र की एकता अखंडता बनी रहे। क्या बनी रहे? राष्ट्र की एकता अखंडता बनी रहे, दंगे ना भड़का सके आप लोग। बात समझ में आ गई? युक्तियुक्त निबंधन क्यों लगाए गए हैं? क्यों भैया, क्लियर हो रहा है नहीं हो रहा है? ठीक, तो अब देखते हैं हम समानता के बारे में। किसके बारे में? समानता। कितने प्रकार की समानता है? समानता जानते हो क्या बोलते हैं समानता को इंग्लिश में? इक्वालिटी। क्या बोलते हैं? इक्वालिटी। कितने प्रकार की है? अभी तो याद किया था आपने, प्रतिष्ठा और अवसर की। किसकी है? प्रतिष्ठा और अवसर की, मतलब दो प्रकार की। समानता कितने प्रकार की है? दो प्रकार की। अब समानता एक तो क्या होती है? विशेषाधिकार की समाप्ति। विशेषाधिकारों की समाप्ति, ये एक समानता है या नहीं है? जैसे क्या हमारे यहां जो नागरिक हैं उनमें से किसी को राजा के नाम पर विशेषाधिकार मिले हुए हैं? कोई अपने आप को राजा कहे, लेकिन संविधान में किसी को राजा के आधार पर अधिकार नहीं मिले हुए हैं। समझ में आ गई बात? या कोई जो पहले जमींदार था बड़ा, उसको सरकार कोई अलग से रिलीफ देती है? जब संजय दत्त एक बिजनेसमैन का व्यक्ति था, अभिनेता था, काफी पैसे वाला था, संजय दत्त पर जब हथियार मिला तो उसे जेल में रहना पड़ा। अगर सोचो, अगर विशेषाधिकार होते तो वो जेल में जाता क्या? तो इसका मतलब क्या है, हमारे यहाँ विशेषाधिकार नहीं है। जहां पर विशेषाधिकारों की समाप्ति हो वहां पर क्या होगा? विशेषाधिकार समाप्ति हो, वहां पर किसी को भी बड़ा नहीं समझा, सभी नागरिक समान हैं। क्या है? कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति बन सकता है, कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री बन सकता है। ऐसा नहीं है कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा। अब राजा कौन बनेगा? जिसमें काबिलियत होगी, जो मेहनत करेगा। क्या करेगा? मेहनत करेगा। ये परम पूजनीय ऋतिक रोशन ने जब आनंद फिल्म की थी तब बोला था। क्या बोला था उसने? राजा का बेटा अब राजा नहीं बनेगा, राजा कौन बनेगा? जो मेहनत करेगा, जिसमें काबिलियत होगी। ये तो हो गया विशेषाधिकारों की समाप्ति। मतलब इससे आपको क्या पता चलता है, सकारात्मक है या नकारात्मक है? ये नकारात्मक है, समाप्ति हो रही है। ये नकारात्मक हुआ नहीं हुआ? ये तो नकार, लेकिन हमारे यहाँ कुछ सकारात्मक अर्थ भी है इसका। क्या मतलब है? केवल इससे व्यापक है। समानता क्या है? इससे व्यापक है, अर्थात सकारात्मक अर्थ में लिया गया हमने। किसमें लिया है? सकारात्मक अर्थ। क्या लिया है हमने इसका? सकारात्मक अर्थ लिया है। और सकारात्मक अर्थ का मतलब क्या है? सभी व्यक्तियों को, किसको? सकारात्मक क्या है? सभी व्यक्तियों को, सभी व्यक्तियों को ऐसी परिस्थितियां दी जाएंगी। क्या दी जाएंगी? ऐसी परिस्थितियां दी जाएंगी ताकि सभी का समुचित विकास हो सके। क्या हो सके? सभी का समुचित विकास हो सके। अब देखो इसमें इसमें अंतर क्या है? इसमें हम किसी पर रोक लगा रहे हैं, लेकिन यहां हम क्या कर रहे हैं? ये नकारात्मक क्यों है? इसमें हम रोक लगा रहे हैं किसी पर कि ये नहीं कर सकते आप, लेकिन इसमें हम क्या कह रहे हैं सकारात्मक अर्थ में? इसमें हम कह रहे हैं कि भैया हम ऐसी परिस्थिति देंगे भारत के प्रत्येक नागरिक को, जो हर व्यक्ति अपनी काबिलियत के अनुसार, अपने हुनर के अनुसार आगे बढ़ सके। समझ में आ गई बात? नहीं आ गई? अपनी काबिलियत के अनुसार, अपने हुनर के अनुसार क्या बढ़ सके? आगे बढ़ सके। समझ में आ गया? जो समाज में पहुंच है वो सबकी बराबर हो सके। ऐसा नहीं है कोई गरीब व्यक्ति है उसकी, उसको ऐसी स्थितियां दी जाए कि वो शिक्षा ही नहीं दे पाए। सरकार क्या करती है? सभी को निःशुल्क शिक्षा देती है। क्यों दे रही है? क्योंकि सभी का विकास हो सके। किस अनाज देती है, खा रहे हो, है फ्री का अनाज क्यों दे रही है? ताकि सभी का विकास हो सके। स्कूलों में क्या देती है? खाना देती है खाने को। देखो कितनी अच्छी सरकार है हमारी। कल्याणकारी राज्य क्या होता है? सरकार पढ़ा भी रही है फ्री में और ठूस बनने को भी दे रही है। ये ठूसो, खाओ और ठूसो। और ठूसने के बाद तो आदमी को नींद आती है, पढ़ता कहाँ है? बच्चे सो जाते हैं और मास्टर भी खा लेते हैं सरकारी में, फिर वो भी सो जाते हैं। तो क्या करती है सरकार? ये कल्याणकारी राज्य है। अगर कहीं पर किसी सरकारी स्कूल में खाओ और ठूसो दिख जाए तुम्हें तो क्या वो हो गया? ये कल्याणकारी राज्य है। क्या है? इसलिए मेरा भारत महान है। अब ये सम, ये है कहां पर? ये अनुच्छेद हमने क्या पढ़ा? अब हम बंधुता देखेंगे। क्या देखेंगे? तो बंधुत्व। एक तो क्या है? एक क्या थी? राष्ट्र की एकता
एकता एवं अखंडता।
एवं अखंडता।
अखंडता।
दूसरा क्या था?
व्यक्ति की गरिमा।
अखंडता। और दूसरा था व्यक्ति की गरिमा।
गरिमा।
जो बंधुता है इसे हमने फ्रांस की क्रांति से ग्रहण किया है। अब हमें बंधुत्व की आवश्यकता क्यों थी? अब अंग्रेज क्या कर रहे हैं यहां पर? अंग्रेज कर रहे हैं फूट डालो और राज करो। क्या कर रहे हैं? फूट डालो और राज करो। अब ऐसे में अगर फूट डालो राज करो की नीति से अंग्रेज चल रहे हैं तो हमें ऐसी आवश्यकता है कि भारतीयों को क्या करें, एक दूसरे से प्रेम लग, प्रेम भाव रखें, एक दूसरे को सहन कर सकें। दूसरा क्या हुआ, एक समस्या और आई, बंधुत्व की आवश्यकता क्यों पड़ी? धर्म के आधार पर देश का विभाजन हो गया। धर्म के आधार पर
देश का विभाजन।
देश का विभाजन हुआ और एक नालायक देश बना। कौन बना? नालायक देश पाकिस्तान बन गया, जो आज भी हमें परेशान करता है। तो एक तो अंग्रेज फूट डालो और राज करो की नीति पे चल रहे थे। दूसरा क्या था, धर्म के आधार पर क्या हो रहा था, देश का विभाजन हो रहा था। अगर ऐसी स्थिति है तो क्या होगा, राष्ट्र की एकता और अखंडता को बनाए रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि राष्ट्र बिखर सकता है। अब एकता एवं अखंडता को बनाए रखना है तो इसके लिए क्या आवश्यक पड़ेगा? इसके लिए आवश्यकता होगी आपस में बंधुत्व जगाने की। क्या, किसकी? बंधुत्व की भावना जगाने की। अब बंधुत्व की भावना क्या होती है? हम कहते हैं हम भारतीय। क्या होती है? हम भारतीय, हम भारत के लोग। जब कहते हैं ना, कहते हैं जब इंडिया टीम होती है तो हम ना किसी धर्म के होते हैं, ना किसी जाति के होते हैं, ना किसी कुल के होते हैं, ना शहर के होते हैं, ना राज्य के होते हैं। क्या होते हैं हम सब? हम भारतीय। क्या होते हैं? तो ये हम की जो भावना है, क्या है? हम की जो भावना है, इसको क्या करना, जगाना था। क्या करना था? क्यों? हम बहुत समय से गुलाम थे, हम अपने आप को नहीं पहचान पा रहे थे। यही है बंधुत्व की भावना। क्या है ये? बंधुत्व की भावना है। अब आप सोचिए, व्यक्ति की गरिमा क्या होती है? व्यक्ति की गरिमा होती है जो रूढ़िवादी, कैसी परंपराएं हैं? रूढ़िवादी एवं पारंपरिक। कैसी हैं? रूढ़िवादी और पारंपरिक। कैसी हैं? रूढ़िवादी और परंपरावादी जो परंपराएं हैं, परंपरा, परंपरावादी जो सोच है, क्या है? रूढ़िवादी और परंपरावादी सोच है। क्या सोच है? जैसे महिलाओं को पर्दे में रहना चाहिए, ये कैसी सोच है? एक रूढ़िवादी सोच है, है या नहीं है? महिलाओं को छोटे कपड़े नहीं पहनने चाहिए, ये कैसी सोच है? महिला रूढ़िवादी सोच है, परंपरावादी सोच है। महिलाओं को दुपट्टा लेके चलना चाहिए, कैसी सोच है? रूढ़िवादी परंपरावादी सोच है। तो ये सारी सोच क्या है? हमें खत्म करनी है। क्यों? ये क्या करती है? व्यक्ति की स्वतंत्रता क्या करती है? व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन करती है या कम करती है। व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन करती है या उसे कम करती है, मतलब व्यक्ति की स्वाधीनता को अस्वीकार कर देती है। क्या कर देती है? अस्वीकार कर देती है। जैसे खाप पंचायतें क्या होती हैं? राजस्थान एवं हरियाणा की खाप पंचायतें।
हाँ, खाप पंचायतें। अब इनमें क्या होती है, खाप पंचायतों में बड़ा बहुत एकता होती है। क्या होती है? एकता बहुत होती है। लेकिन हमें ऐसी एकता नहीं चाहिए जो किस पर आधारित हो, रूढ़िवादी या परंपरावादी पर आधारित हो। क्यों? क्या किया इन्होंने, एक लड़के ने एक लड़की का क्या किया, रेप कर दिया। क्या कर दिया? और इन्होंने निर्णय क्या दिया, इससे इसकी शादी करा दो। ये क्या इस लड़की के साथ न्याय है? नहीं न्याय है ना, ये गलत है, न्याय नहीं है। लेकिन इन्होंने इसको जबरदस्ती थोप दिया। तो ये क्या है, एक परंपरावादी सोच है कि अगर लड़की का रेप हो गया तो वो कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रही, जितना लड़की का हुआ उतना लड़के का भी हुआ है। तो ये दिखाने मुंह लायक नहीं तो ये क्यों मुंह दिखाने लायक हो गया? अब ये दिखाने मुंह लायक नहीं रही, इसका मुंह काला हो गया। क्या हो गया इसका मुंह? और इसका मुंह उजरा हो गया। क्या हो गया इसका मुंह? इसका मुंह उजरा हो गया। कैसे हो गया उजरा मुंह? दोनों का ही मुंह काला हुआ ना फिर। अगर ये किसी को, लेकिन अगर इसका मतलब क्या है, लड़की का रेप होने के बाद समाज में जीवित रह सकती है और अपना जीवन चला सकती है, सजा तो इसे मिलनी चाहिए। समझ में आ गया? मुंह तो इसका काला हुआ, इसका क्या हुआ, इसकी गलती क्या थी इसमें? इसकी गलती थी। ये क्या है, रूढ़िवादी परंपरा सोच कि लड़की के संग कुछ हुआ तो खत्म। समझ में आ गई बात, नहीं आ गई? अगर ऐसा हो तो दिल्ली की सारी लड़कियां काली हो गई मुंह की, ऐसा होता है लेकिन क्या, क्यों भैया? नहीं ना। इसका मतलब ये तो एक यौन क्रिया है केवल, और यौन क्रिया से किसी व्यक्ति का व्यक्तित्व पता नहीं चलता। हमें अगर किसी व्यक्ति को का, के व्यक्तित्व के बारे में जानना है तो हमें ये देखना होगा उसने समाज के प्रति क्या कार्य किया है, ना कि उसके यौन संबंधों के आधार पर देखना होगा। लेकिन हमारे यहाँ यौन संबंधों के आधार पर महिलाओं के करेक्टर को जांचा जाता है, ये नहीं देखा जाता महिला की सोच क्या है। लेकिन पुरुष के यौन संबंधों के आधार पर ना जानकर उसके किस में, समाज के द्वारा किए, समाज के प्रति किए कार्यों के आधार पर देखा जाता है। ये होती है रूढ़िवादी या परंपरावादी सोच। इन्होंने क्या किया, एक लड्डू और एक लड्डू लड्डुआइन, ये दोनों क्या करते थे, प्यार करते थे। ये क्या करना चाहते थे, परिणय सूत्र बनना चाहते थे, और इन्होंने निर्णय दिया कि दोनों को मार दो, ऑनर किलिंग। क्या कहते हैं इसे, ऑनर किलिंग। अब ये क्या, लेकिन अब सर, पुलिस रोकना चाहती है, लेकिन ये बहुत ताकतवर हैं, मतलब इन पर बहुत बड़ी संख्या है, एकता है। क्या हमें ऐसी एकता चाहिए? हमें ऐसी एकता नहीं चाहिए। हमें ऐसी एकता चाहिए जिसमें व्यक्ति की गरिमा बनी रहे। क्या बनी रहे? हमें कैसा बंधुत्व चाहिए जिसमें व्यक्ति की गरिमा रहे। इसमें क्या हो रहा है, व्यक्ति की गरिमा, व्यक्ति की स्वतंत्रता का नाश हो रहा है। क्या हो रहा है? व्यक्ति की स्वतंत्रता, व्यक्ति की गरिमा का नाश हो रहा है। अब राष्ट्र की अखंडता क्या होती है ये देखते हैं। क्या देखते हैं? राष्ट्र की अखंडता क्या होती है।
मतलब अगर सोचो कोई संगठन है, अगर संगठन है तो उसमें एकता है, लेकिन वो क्या कर रहा है? राष्ट्र विरोधी, क्या कर रहा है वो? राष्ट्र विरोधी भावनाओं को क्या कर रहा है? राष्ट्र विरोधी भावनाओं को भड़का रहा है। क्या कर रहा है? तो ये एकता सही है गलत है? इससे राष्ट्र क्या होगा? राष्ट्र की एकता एवं अखंडता, अखंडता में अड़चन आएगी। क्या आएगी इसमें? अड़चन आ जाएगी। तो हमें ऐसी एकता अखंडता चाहिए क्या? हमें कैसी चाहिए? जो राष्ट्र को ताकतवर बनाए। क्या बनाए? राष्ट्र को ताकतवर बनाए, ना कि ऐसी एकता अखंडता हो जो अब इसका एक उदाहरण देख सकते हैं हम। आपने देखा होगा महाराष्ट्र, जब हम महाराष्ट्र में हम जो उत्तर भारत के लोग हैं वो कहाँ जाते हैं नौकरी करने? कि बिहारी बाबू नौकरी करने गए उत्तर भारत के लोग। कहाँ के? उत्तर भारत के लोग। तो आपने कुछ समय पहले सुना होगा महाराष्ट्र में उत्तर भारत के लोगों को ढूंढ ढूंढ के भगाया जा रहा था। अब जो महाराष्ट्र के लोग ऐसा कर रहे हैं, क्या वो एक नहीं है? लेकिन वो क्या चाहते हैं कि अखंड महाराष्ट्र बने, ना कि अखंड भारत। अखंड भारत का मतलब क्या है? मैं चाहे उत्तर प्रदेश में जन्म लिया है, लेकिन मैं भारत के किसी भी शहर, किसी भी राज्य में रह सकता हूं। लेकिन क्या हो रहा था? राज ठाकरे एक व्यक्ति है जो उद्धव ठाकरे का चचेरा भाई है और बाल ठाकरे का भतीजा है, उसने इस आंदोलन को चलाया उत्तर भारत के लोगों को भगाने के लिए। क्यों? क्योंकि वो अपनी राजनीति को महाराष्ट्र में चमकाना चाहता था। लेकिन अब ऐसी एकता चाहिए हमें क्या, जो राष्ट्र का खंड खंड कर दे, महाराष्ट्र का आदमी उत्तर प्रदेश में ना आ सके, उत्तर प्रदेश का आदमी महाराष्ट्र में ना आ सके। तो महाराष्ट्र में क्या हो रहा था? <coughs> उत्तर भारत के लोगों के प्रति भेदभाव किया जा रहा था, वहां से लोगों को मार काट के भगाया जा रहा था। जब पुलिस की भर्ती हुई तो वहां बहुत सारे लोग उत्तर भारत से पहुंचे, तो वहां पर लोग जो लड़के थे उनको दौड़ाया गया, मारा गया, भगाया गया, कई लड़के घायल हो गए उसमें। ऐसी एकता चाहिए हमें क्या? नहीं, हमें ऐसी एकता चाहिए जो राष्ट्र को देखे, राष्ट्र को सर्वोपरि रखे। जब पाकिस्तान का मैच होता है तो हम सब भारतीय होते हैं, वैसी एकता चाहिए। लेकिन मैच में नहीं चाहिए हमें केवल। हम मैच के समय तो बहुत राष्ट्र, बड़े राष्ट्रभक्त होते हैं, बाहर आके ना सारी राष्ट्रभक्ति खत्म। हम अपना जो रेल का वो होता है लोटा, वो भी चुरा लेते हैं। हम ऐसे अखंड भारत के लोग हैं। जो आपके वो देखे आपने कूड़ेदान, अभी फिरोजाबाद में बहुत सारे कूड़ेदान रखे गए थे, आज सारे गायब हैं।
सा, सारे सर मेरे मोहल्ले में ही गायब।
हाँ सारे गायब हैं। एक तो इसने उठा लिया, कह रही मोहल्ले से मैंने उठा लिया। सोचो आप, अब सोचो हम कैसे भारतीय हैं, कैसा अखंड भारत बना रहे हैं। ऐसा अखंड भारत चाहिए हमें। हमें कैसा चाहिए? अगर कोई डिब्बा टूट भी गया है तो उसकी नया रखें, क्योंकि हमारे भी काम आएगा। तो आप बेहतर इंसान बने, राष्ट्रद्रोह राष्ट्रभक्त बने, केवल मैच में नहीं, मैच के बाहर भी बने। समझ समझ गया?
तो हम बंधुत्व समझे आप क्या होता है, व्यक्ति गरिमा और राष्ट्र की एकता अखंडता समझ गए, इसमें कोई दिक्कत। इसके अलावा हमारा एक मूल कर्तव्य है, इक्यावन क्या में कितने मूल कर्तव्य हैं बताए कोई? विकास बताएं, इक्यावन काम है कितने मूल कर्तव्य हैं? इक्यावन क्या में हमने बीस मूल कर्तव्य कितने दिए हैं? बीस मूल कर्तव्य दिए हैं। कितने दिए हैं? बीस। हाँ, दस हमने अभी जोड़े, दस हमने अभी किस क्लास में जोड़ दिए। पहले कितने थे नालायकों? कितने हैं? ग्यारह। कितने हैं? ग्यारह। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कितने जोड़े गए? दस। कितने जोड़े गए? दस।
क्यों?
और एक कब जोड़ा गया? छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा कब जोड़ा गया? छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस दो हजार दो द्वारा। इसमें कौन सा ग्यारहवां जोड़ा गया? कौन सा जोड़ा गया? ग्यारहवां। इसमें ग्यारहवें में क्या कहा गया है कि आपके बच्चे हैं, बच्चों के जो प्रतिपाल्य हैं या माता पिता हैं, वो बच्चों को शिक्षा देने का अवसर प्रदान करेंगे, यह उनका कर्तव्य है। अगर आपके माता पिता अगर आपको शिक्षा देने से मना करते हैं, आप कहते हैं इस कोचिंग में पढ़ूंगा और मना करते हैं, तुमसे कहो इक्यावन का ग्यारहवां मूल कर्तव्य है कि आप मुझे शिक्षा देंगे, आपका मूल कर्तव्य। अगर आपने नहीं दी तो आप मूल कर्तव्यों से उल्लंघन कर रहे हैं। समझ में आ गया? ये मेरा हक है, दो मुझे, ठीक है। तो इक्यावन का इक्यावन का में राष्ट्र की एकता अखंडता के लिए कुछ शब्द कहे गए हैं। उसमें क्या है? प्रत्येक भारत के नागरिक का कर्तव्य होगा, प्रत्येक भारत के नागरिक का कर्तव्य होगा कि वह भारत के सभी लोगों कि वह भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना निर्माण करे, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभावों का विरोध करती हो। क्या करती हो? विरोध करती हो। तो बंधुत्व समझ गए आप लोग। अब हम कुछ ऐसी चीजें सीखेंगे <clears throat> जो कुछ अलग हैं, जैसे संविधान का अर्थ निर्धारण। संविधान एक केस आया था बेरूबाड़ी, किसका आया था? बेरूबाड़ी का मामला। बेरूबाड़ी मामला 1960। ये समझते हो बेरूबाड़ी मामला, ये क्या होते हैं सब? जो जो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर की जाती हैं वो किसी ना किसी के नाम से याचिका दायर की जाती हैं। तो 1960 में याचिका दायर की गई बेरूबाड़ी मामला के नाम से। अब बेरूबाड़ी मामला था क्या? एक अनुच्छेद होता है जो आपने जब मेरी इंस्टाग्राम आईडी देखी होगी तो उसमें लिखा था राष्ट्रपति को, किसको? जब राष्ट्रपति को न्यायालय से क्या हो जाए? प्यार हो जाए। किससे प्यार हो जाए? न्यायालय से।
राष्ट्रपति को किससे प्यार हो जाए? न्यायालय से। तो वो क्या कहता है इससे? I love you. इसका मतलब जब राष्ट्रपति न्यायालय क्या कह रहा है I love you, इससे आपको अनुच्छेद याद रहेगा। I love you में एक अक्षर, चार अक्षर, तीन अक्षर, इसका मतलब कुछ प्रश्न पूछता है वो। इस अनुच्छेद के तहत क्या पूछता है वो? प्रश्न पूछता है। क्या पूछता है? न्यायालय से कोई राय लेना चाहता है संवैधानिक प्रश्न पर। किस पर? देखो आप चीजों को बहुत डीपली नहीं समझ सकते। मैं अभी बोलूंगा कि अनुच्छेद 143 के तहत संवैधानिक प्रश्न पूछता है न्यायालय से, आप कहोगे क्या बकवास कर रहे हो, हमें समझ में नहीं आ रहा। समझ में आ गई बात? तो जब हमने किसी से I love you पूछा, कहा, तो मतलब प्रश्न पूछा उससे, क्या क्या पूछा? प्रश्न पूछा। जब प्रश्न पूछा तो इसका मतलब न्यायालय उसका उत्तर देगा। अब एक बात बताओ, अगर आप किसी से I love you कहते हो तो क्या ऑप्शन होते हैं? एक होता है हाँ, एक होता है ना। क्या होता है? ना। सेम न्यायालय भी है, न्यायालय राय दे सकता है और नहीं भी। बात समझ में आ गया? अगर ना करता है तो बात वहीं खत्म, अगर वो हाँ करता है, कोई राय देता है, सही बात है, और तो इसका मतलब इस जिसने I love you कहा है उसके मूड पे डिपेंड है वो माने या ना माने। भाई हो सकता है तुमने, इसने कहा हो छह महीने पहले, छह महीने बाद ये बन गया कुछ अधिकारी, इसने बोला हाँ, अब इसका मूड नहीं है, तो ये इसकी राय मान भी सकता है, मान भी सकता है और नहीं भी। क्या कर सकता है? मान भी सकता है और नहीं भी। तो राष्ट्रपति अनुच्छेद 143 के तहत प्रश्न पूछता है न्यायालय से, क्या कहता है? I love you. अभी इसके I love you का आंसर कैसे देता है? हाँ या ना में। अगर ये हाँ करता है और इसका आंसर देता है कि ऐसा ऐसा करो, तो इसके पास प्रश्न दोबारा आता है, इसको मान भी सकता है और नहीं भी। समझ में आ गया? क्योंकि मौका सबको बराबर का मिलना चाहिए, तो इसमें क्या मिलता है? मौका बराबर का मिलता है। तो राष्ट्रपति ने 1960 में भारत पाकिस्तान का क्या होना था, उसमें भारत पाकिस्तान का समझौता था। क्या था? भारत पाकिस्तान समझौता, कि भारत पाकिस्तान समझौता लागू हो, ये के ये क्या यह संविधान के विरोध में है? इसके लिए उसने एक बैरू, बैरू, बेरूबाड़ी मामला आया, राष्ट्रपति ने प्रश्न पूछा न्यायालय से। किससे प्रश्न पूछा? किसके तहत? अनुच्छेद 143 के तहत। जब प्रश्न पूछा तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ राय दी। क्या दी? सुप्रीम कोर्ट ने कुछ राय दी। उसी मामले में कहा कि हम जो सुप्रीम कोर्ट जो राय दे रहा है वो सुप्रीम कोर्ट बता रहा है हम किससे राय दे रहे हैं, वो कह रहे हैं हम प्रस्तावना से राय दे रहे हैं। किससे दे रहे हैं? प्रस्तावना से। क्यों क्यों कह रहा है? क्योंकि वो कह रहा है जो प्रस्तावना है, जो प्रस्तावना है वो संविधान के क्या है? कुंजी। वो क्या है? संविधान की कुंजी है।
संविधान की कुंजी है। संविधान का निर्वचन, संविधान का निर्वचन, निर्वचन जानते हो क्या होता है? निर्वचन जानते हो? इंटरप्रिटेशन क्या होती है? अगर आप नहीं समझ सकते तो लिख लें व्याख्या। क्या होती है? व्याख्या। संविधान का निर्वचन या व्याख्या करने के लिए प्रस्तावना का, का प्रयोग किया जा सकता है। तो प्रयोग किया जा सकता है। तो क्या कहा सुप्रीम कोर्ट ने? प्रस्तावना क्या है? संविधान की कुंजी है। किस मामले में कहा? वेरुवाड़ी मामले में कहा। किसमें कहा? वेरुवाड़ी मामले में कहा। और इसने कहा संविधान का निर्वचन करने के लिए प्रस्तावना का प्रयोग किया जा सकता है। किसका प्रयोग किया जा सकता है? प्रस्तावना का प्रयोग किया जा सकता है। समझ में आ गया? इसी मामले में, इसी वेरुवाड़ी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक बात और कही कि प्रस्तावना, प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। वेरुवाड़ी, वेरुवाड़ी मामले में क्या कह रहा है सुप्रीम कोर्ट? प्रस्तावना संविधान की कुंजी है। संविधान निर्वचन के लिए प्रस्तावना का प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। बात समझ में आ गई? क्या कहा? संविधान का भाग नहीं है। ये किसमें कहा उसने? वेरुवाड़ी मामले में। जब कभी भी राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से 143 के तहत कोई प्रश्न पूछेगा तो ध्यान रखना संविधान पीठ का किसका गठन होगा?
संविधान पीठ का।
संविधान पीठ किसका गठन होगा? कॉन्स्टिट्यूशन बेंच। क्या बोलते हैं पीठ को? बेंच। कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का गठन होगा। अब संविधान पीठ का मतलब क्या है? इसमें कम से कम, कम से कम पाँच न्यायाधीश होंगे। कितने होंगे? पाँच जज होंगे। संविधान पीठ का मतलब क्या है? कम से कम पाँच जज होंगे। जब भी कोई संवैधानिक प्रश्न आएगा तो संविधान पीठ बैठेगी। राष्ट्रपति जब 143 के तहत प्रश्न पूछेगा तो क्या बैठेगी? संविधान पीठ। और संविधान पीठ में कितने जज होंगे? कम से कम पाँच जज होंगे। बात समझ में आ गई? तो वेरुवाड़ी मामले में कम से कम पाँच जज तो होंगे ही होंगे। तो वेरुवाड़ी मामले में क्या कहा? संविधान का निर्वचन करने के लिए प्रस्तावना का प्रयोग किया सकता है। प्रस्तावना संविधान की कुंजी है, लेकिन प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। क्या नहीं है? संविधान का भाग नहीं है। लेकिन वर्तमान में ऐसी स्थिति नहीं है। कारण क्या है? एक मामला आया Kesavananda Bharati, Kesavananda Bharati मामला 1973। कब आया? 1973 में। यह जो पीठ थी यह संविधान पीठ थी, इसमें 13 जजों की बेंच, कितने जजों की बेंच होती? 13 जजों की पीठ की संविधान पीठ, ऐसे बोल दो, संविधान पीठ। सबसे बड़ी अब तक की जितनी भी संविधान पीठें बनी है न्यायालय में, सबसे बड़ी पीठ थी Kesavananda Bharati की। बात समझ में आ रहा है? अब तक की सबसे बड़ी पीठ कौन सी थी? Kesavananda Bharati बनी 13 जजों की पीठ। और इसने क्या कहा? इसने कहा प्रस्तावना संविधान का भाग है। क्या कहा इसने? प्रस्तावना संविधान का भाग है। आपके आंसर मिल गए? क्या कहा इसने? प्रस्तावना संविधान का भाग है। यही तो पूछ रही थी आप। तो बेरूबाड़ी मामले में क्या कहा? प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। लेकिन अब ये पीठ कब आई है? बाद में आई है। 13 जजों की पीठ है। जब हमें कभी पुरानी पीठ का निर्णय बदलना हो तो हमें उससे अधिक जजों की पीठ बनानी पड़ती है। अब तक की सबसे बड़ी पीठ है, तो ये निर्णय मान्य होगा, ये निर्णय मान्य होगा, ये वाला। तो अब वर्तमान में स्थिति क्या है? प्रस्तावना संविधान का भाग है। कि भैया संशोधन हो सकता है प्रस्तावना में या नहीं, शायद ये भी किसी ने पूछा था मुझसे। अब संविधान संशोधन हो सकता है, पहले तो ये बताओ कि किस अनुच्छेद के तहत संविधान संशोधन किया जाता है, किस अनुच्छेद के तहत संविधान संशोधन किया जाता है और वह कौन सा भाग है जिसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया बताई गई है। भाग है
बीस।
भाग 20
छः तीन सौ।
अनुच्छेद 368। क्या है? भाग 20 है और अनुच्छेद 368 है। संविधान संशोधन की दो ही प्रक्रिया हैं जो अनुच्छेद 368 में दी हैं। एक क्या है? विशेष बहुमत। क्या है? विशेष बहुमत। और एक क्या है? विशेष बहुमत प्लस
आधे राज्यों की
आधे राज्यों का
अनुसमर्थन।
अनुसमर्थन। एक प्रक्रिया जिसमें नहीं दी है वो क्या है? साधारण बहुमत। क्या है?
साधारण
साधारण बहुमत। मैं ये तीनों प्रक्रिया आपको बता चुका हूं वैसे तो।
Yes sir.
विशेष बहुमत क्या है? लोक संसद का बहुमत, ठीक है, आधे से अधिक। क्या होता है बहुमत का मतलब? आधे से अधिक प्लस उपस्थित एवं मतदान करने वालों का दो तिहाई बहुमत, ठीक है। इसमें से जो अधिक हो वह मान्य होगा, इसमें से जो अधिक हो, हो वह मान्य। अगर ये संख्या अधिक है तो ये वाली मान्य होगी, अगर ये संख्या अधिक है तो ये वाली मान्य होगी। तो कारण क्या है? हो सकता है कल इतने लोग कम उपस्थित हों संसद सदस्य में कि ये संख्या बड़ी हो जाए, हो सकता है बहुत अधिक सदस्य उपस्थित हों तो ये संख्या बड़ी हो जाए। इसलिए जो भी इनमें से अधिक होगी वो होगा। अब विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों का अनुसमर्थन, इसमें कोई समस्या? आधे राज्य से समर्थन और देंगे, राज्यों से पूछा जाएगा विधानसभाओं से राज्यों की कि आप इसके पक्ष में हैं विपक्ष में हैं। तो अभी कितने राज्य हैं? अभी हैं हमारे पास 28 राज्य। कितने राज्य हैं? तो 14 राज्यों को क्या चाहिए हमें? कोई कानून पारित करना, अनुसमर्थन। एक ये तरीका है। ये क्या है? जब हम कोई संघात्मक ढांचे में संशोधन करते हैं उसके लिए। और एक क्या है? साधारण बहुमत। इसका मतलब क्या होता है? उपस्थित एवं मतदान करने वालों का बहुमत, अर्थात आधे से अधिक। आधे से अधिक का मतलब क्या हुआ? 50 प्लस एक, पचास परसेंट प्लस एक, ठीक है। ये है तीन तरीके संशोधन करने के। अब संविधान में संशोधन करने के बहुत सारे विवाद रहे। सबसे जो बेंचमार्क निर्णय आया वो आया Kesavananda Bharati में। क्या आया? Kesavananda Bharati मामला।
1973। इसने कहा कि संसद, संसद क्या कर सकती है? संविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन कर सकती है। क्या कहा इसने? संसद संविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन कर सकती है। समझ में आ गई बात? इसका मतलब क्या हुआ? वह प्रस्तावना में संशोधन कर सकती है। क्यों भैया कर सकती है? वह फंडामेंटल राइट में संशोधन कर सकती है, कर सकती है, नहीं कर सकती है? इसका मतलब क्या है? प्रस्तावना संविधान में संशोधन कर सकती है। लेकिन यहां तक नहीं रुका यह मामला, इसने आगे लगाया किंतु क्या कर सकती है? किंतु बेसिक स्ट्रक्चर, आधारभूत ढांचा, आधारभूत ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती, नहीं कर सकती। बात समझ में आ गई? संसद संविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन कर सकती है, किंतु आधारभूत ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। और ये आधारभूत ढांचा है, ये संविधान में क्या-क्या है, सर्वोच्च न्यायालय ने समय-समय पर बताया। आधारभूत ढांचे में क्या-क्या शामिल है, यह सर्वोच्च न्यायालय ने विभिन्न निर्णयों में समय-समय पर बताया। इसका मतलब इसमें और भी चीजें शामिल की जा सकती हैं, अभी सुप्रीम कोर्ट शामिल कर सकता है। इसका मतलब सुप्रीम कोर्ट जिसे चाहे उसे आधारभूत ढांचा घोषित कर सकता है। इसका कारण क्या है? संसद कभी ऐसी मनमानी ना कर दे कि वह ऐसे चीजों का संशोधन कर दे जो देश के लिए बहुत आवश्यक है, आधारभूत हैं। जैसे अब सोचो संसद प्रस्तावना में संशोधन कर दे कि हम प्रभुत्व संपन्न हटा दे, हम गुलाम संपन्न कर दे, तो क्या होगा? ये आधारभूत ढांचे में संशोधन होगा। और फिर क्या आएगा? सुप्रीम कोर्ट की चप्पल क्या आएगी? चप्पल। और किसे पड़ेगी? सरकार पे। ठीक हो जा मोदी। समझ में आ गई बात? एम नाम का फैक्टर चला जाएगा फिर। समझ में आ रही बात क्या कह रहा हूं मैं? तो आधारभूत ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे क्या प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है, तो आप हो सकता है, लेकिन उसके आधारभूत ढांचे में संशोधन नहीं कर सकते। इस आधार पर प्रस्तावना में एक संशोधन हुआ। प्रस्तावना में संशोधन कब हुआ? बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा कब हुआ? बयालीस, दिखा यहां से, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में क्या हुआ? प्रस्तावना में संशोधन, प्रस्तावना में संशोधन हुआ, संशोधन हुआ। और ये जब बयालीसवां संविधान संशोधन लागू किया जा रहा था उस समय क्या था? आपातकाल लगा हुआ था, आपातकाल। आपने बहुत सारी मूवी देखी होंगी, आजकल बीजेपी सर, बीजेपी की सरकार है तो आपातकाल के ऊपर मूवी आ रही है। क्या था उस समय? आपातकाल। तो प्रस्तावना संशोधन करके तीन शब्द जोड़े गए। एक जोड़ा गया समाजवाद, क्या जोड़ा गया? समाजवाद। एक जोड़ा गया पंथ निरपेक्ष, एक अखंडता, क्या जोड़ा गया? अखंडता। इसे समाजवाद को क्या बोलते हैं? सोशलिस्ट बोलते हैं इंग्लिश में। पंथ निरपेक्ष को सेक्युलर बोलते हैं, क्या बोलते हैं? सेक्युलर। और अखंडता को इंटीग्रिटी कहते हैं। ये सारे मैंने इंग्लिश में लिखवाए हैं आपको, क्या लिखाए हैं? इंग्लिश में लिखवाए हैं। अब एक बार सोचिए, जो हमारी प्रस्तावना में शब्द दिए हैं क्या वह प्रवर्तनीय है या नहीं है? प्रस्ताव क्या क्या प्रवर्तनीय है और क्या नहीं? प्रवर्तनीय का मतलब होता है अदालत, अदालत के द्वारा लागू कराने की शक्ति। क्या में क्या है? इसमें कुछ चीजें डालते हैं हम, जैसे प्रस्तावना, मूल अधिकार, क्या डालते हैं? डीपीएसपी, नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्य। तो अगर हम चाहें कि हम कहें कि सरकार हमारी प्रस्तावना को लागू नहीं कर रही है और हम कहाँ चले जाएं? अदालत, तो हम अदालत में जाकर इसको लागू नहीं करवा सकते। इसका मतलब ये प्रवर्तनीय नहीं है। इसको कैसे कह सकते हैं? गैर न्यायिक। क्या कह सकते हैं? गैर न्यायिक है। क्या है ये? न्यायिक। अगर सरकार मूल अधिकारों को लागू नहीं कर रही है तो हम कहाँ जा सकते हैं? कहाँ जा सकते हैं? न्यायालय जा सकते हैं। किसके तहत? अनुच्छेद 32 के तहत। अनुच्छेद 32 में क्या दिया है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। क्या दिया है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसके तहत कहा गया है कि यदि आपके मूल कर्तव्यों का हनन हुआ है तो अनुच्छेद 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में सीधे अपील कर सकते हैं और कह सकते हैं कि मेरे इस मूल अधिकार का हनन हो रहा है। इसीलिए अनुच्छेद 32 या संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भीमराव अंबेडकर ने, जो हमारे संविधान के जनक थे, वास्तुकार थे, उन्होंने कहा कि अनुच्छेद 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान की आत्मा है। क्या है? संविधान की आत्मा। तो अनुच्छेद 32 क्या है? संविधान की आत्मा कहा भीमराव अंबेडकर ने। हम डीपीएसपी को लागू नहीं करा सकते, यह प्रवर्तनीय नहीं है। और क्या प्रवर्तनीय नहीं है? मूल कर्तव्य भी प्रवर्तनीय नहीं है, मूल कर्तव्य भी प्रवर्तनीय नहीं है। बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? तो मूल कर्तव्य भी प्रवर्तनीय नहीं है। लिखते हैं और एक तरफ क्या लिखते हैं? एवं अनुच्छेद में अंतर। प्रस्तावना और अनुच्छेद में अंतर क्या होता है? जो प्रस्तावना होती है, क्या होती है प्रस्तावना? वह विधायिका की शक्ति को, की शक्ति को ना तो बढ़ाती है और ना ही, ना ही उस पर प्रतिबंध लगाती है, लगाती है। ये क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है। प्रस्तावना विधायिका की शक्ति को ना तो बढ़ाती है ना ही उस पर प्रतिबंध लगाती है, लेकिन अनुच्छेद या तो विधायिका की शक्ति को बढ़ाएंगे या उस पर प्रतिबंध लगाएंगे। बात समझ में आ गई? हाँ। अच्छा, अब मुझे एक बताओ, प्रस्तावना प्रवर्तनीय है या नहीं? प्रस्तावना प्रवर्तनीय है या नहीं?
कहीं पर प्रवर्तनीय
कहीं पर भी प्रवर्तनीय, दोनों क्रॉस लगे हैं, गैर न्यायिक है।
नहीं है। अच्छा हिंदी वाले
आंखों के नैनसुख कैसी है ये? गैर न्यायिक, प्रवर्तनीय नहीं है। क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है? संविधान का भाग है, लेकिन वेरुवाड़ी मामले में क्या कहा गया? संविधान का भाग नहीं है, ध्यान रखना। और क्या प्रस्तावना में संशोधन किया सकता है? संशोधन संस किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है।
ठीक है, तो प्रस्तावना कैसी? गैर न्यायिक है, संविधान का भाग है और संशोधन किया जा सकता है। ये तीनों बातें ध्यान रखेंगे आप लोग। आपकी यहीं पर प्रस्तावना समाप्त होती है। हम आपसे अगले वीडियो में पॉलिटी के कुछ नए प्रश्नों और नए स-, अ, कुछ टॉपिकों के साथ पुनः मिलते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, आसपास सफाई रखिए और देखते रहिए अग्नि का, Agnipath Academy का यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।